हे स्टूडेंट्स, बच्चों हम बिल्कुल न्यू चैप्टर आज स्टार्ट करने जा रहे हैं। My mother saw a dancing bear by Charles Cowley. Charles Cowley के बारे में आपको आ, क्या है, ये एक पोएट हैं जो अपनी पोएम्स यूजुअली कैसे लिखा करते थे, बैलेड फॉर्म में लिखा करते थे। बैलेड एक पोएम होती है जो स्टोरी सुनाती है, ठीक है, स्टोरी के फॉर्म में लिखा करते थे। इसके अलावा ये प्लेज लिखते थे, शॉर्ट स्टोरीज़ लिखते थे, ठीक है, बुक भी इन्होंने आ, क्या कहते हैं अपनी एक पब्लिश की, ठीक है, और इनको क्वींस गोल्ड मेडल मिला इनकी पोइट्री के लिए 1967 में, एंड कॉलमोंडली अवार्ड मिला 1971 में। ये मतलब आपके ऑथर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात है। अब बच्चों यहाँ पे जो चैप्टर है my mother saw a dancing bear, बहुत सेंसिटिव चैप्टर है एंड एक बहुत इम्पॉर्टेंट इशू से डील करता है, एंड वो इशू है एनिमल राइट्स का। बच्चों यहाँ पे आप एक पिक्चर देख पा रहे हो, ठीक है, फर्स्ट पिक्चर देखो आप, जिसमें एक आदमी खड़ा है, उसकी जो एक आदमी खड़ा है उसकी हाथ में एक रस्सी है, उस रस्सी से बियर का माउथ बंधा हुआ है, ठीक है। तो ऐसे बियर को वो देखो आप देख पा रहे हो वो डांस कर रहा है बियर, एंड उसका फेस देखो कितना ज़्यादा वो दुखी लग रहा है। ऐसे बियर्स को क्या कहते हैं, आप प्री रीडिंग एक्टिविटी अपनी रीड करिए, ठीक है, उसमें कुछ क्वेश्चंस दिए हैं उसको आंसर करिएगा बुक में ही। ऐसे बियर्स को क्या कहते हैं, इसको हम परफॉर्मिंग बियर कहते हैं, परफॉर्मिंग बियर। जैसे आपने देखा है हमारे यहाँ कुछ गलियों में आप देखो तो लोग मंकीज़ को या मंकीज़ लेके घूमते हैं एंड फिर आप उनको पे करते हो, मनी देते हो, एंड वो डांस वगैरह या बीटिंग्स चल के कुछ दिखाते हैं, मंकीज़ का शो टाइप, है ना। स्नेक चार्मर्स भी होते हैं हमारे यहाँ, वो स्नेक स्नेक को लेके चलते हैं, फिर वो कुछ बजाते हैं तो स्नेक परफॉर्म करता है। उसी टाइम पे पहले कुछ सालों कुछ सालों पहले ये बहुत ज़्यादा फेमस एक्टिविटी थी इंडिया में भी and Europe, Asia, North America. इसमें ये ऐसा अब मतलब ऐसा बहुत ईज़िली देख सकते थे। क्या होता था, जो बियर्स होते थे उनकी जो नोज़ है उसको क्या करते, पियर्स करके उस पर उनकी जो सेंसिटिव नोज़ होती है उस पर एक रिंग या रोप बांध दी जाती थी, ठीक है। अब ये जो आदमी आपको बगल में खड़ा हुआ दिख रहा है इसको कहते हैं कीपर। क्या कहते हैं? कीपर। कीपर कौन होता है? जो उसको बियर को ऐसे बाँध के रखता है, उससे परफॉर्मेंस वगैरह कराता है, उसको कीपर कहते हैं, ठीक है। चलिए अब सेकंड पिक्चर देखिए बच्चों। सेकंड पिक्चर में आपको बियर कहाँ दिख रहा है? वो अपने नेचुरल हैबिटेट में है। नेचुरल हैबिटेट मीन्स नेचर में वो जहाँ पाया जाता है। लाइक अगर मैं लॉयन के नेचुरल हैबिटेट की बात करूँ तो वो है जंगल, पेंगुइन की नेचुरल हैबिटेट की बात करूँ तो वो आइस में रहता है, है ना। तो वो अपने ये सेकंड पिक्चर में वो देखो रिवर के पास है, फ़िश खा रहा है बियर। आपको कौन सा बियर ज़्यादा खुश लग रहा है, या आप सोचिए कौन सा बियर ज़्यादा खुश होगा, जिसके ऊपर कोई बंधन नहीं है, जो खुशी से अपने नेचुरल हैबिटेट में रह रहा है, फ़िश खा रहा है, जो उसका मन कर रहा है वो कर रहा है, या जो फर्स्ट वाला है जिसको कीपर ने पकड़ के रखा है, ज़बरदस्ती वो डांस दिखा रहा है, कौन सा होगा खुश ज़्यादा? ऑफ कोर्स सेकंड वाला, ठीक है। तो इस पोएम में हम यही बात करेंगे कि my mother saw a dancing bear, उनके ऊपर कैसे ज़्यादती की जाती है। एंड ऑफ कोर्स हम लोग को पता होना चाहिए कि ये जो पूरा प्लानट है ये केवल हम ह्यूमंस का नहीं है, हम साथ में प्लांट्स एंड एनिमल्स इन सब के साथ इसे शेयर करते हैं, है ना। एंड क्योंकि ये लोग एनिमल्स और प्लांट्स ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाते हैं तो हम क्या करते हैं, इनके साथ ज़बरदस्ती करते हैं, इनको इनके राइट्स नहीं देते। आपको कई बार देखा होगा कि एक्सीडेंट्स में कोई एनिमल है उसकी डेथ हो गई, बट जो कार चला रहा हो या कोई भी व्हीकल चला रहा हो जिसकी वजह से उस एनिमल की डेथ हुई हो, इंजरी हुई हो, उसको कभी कोई सज़ा नहीं होती, ठीक है। तो बहुत सेंसिटिव चैप्टर है, बहुत अच्छे इशू से डील करता है। हम स्टार्ट करते हैं इसे। My school yard a day by the school yard a day in June the keeper stood with a chain and a bar. क्या होता है इसके ऑथर के स्कूल यार्ड में, स्कूल के ग्राउंड में जून का दिन है, जो कीपर है वही जो एनिमल्स को रखता है, उस कीपर खड़ा है किसके साथ? चेन के साथ और बियर के साथ। And the whistle pipe and plain played a tune, the Bruin lifted up its head. तो क्या है बच्चों, जो कीपर है उसके पास पास एक विसल पाइप है, विसल पाइप है, ठीक है, विसल पाइप है और एक ट्यून वो प्ले करता है, ट्यून आप जानते हो, उसे प्ले करता है। The Bruin lifted up his head, Bruin bear के लिए एक दूसरा वर्ड भी है European brown bear. European brown bear, जैसे आप बियर इस पिक्चर में देख पा रहे हो, ऐसे बियर को हम लोग ब्रून भी कहते हैं, ठीक है। जैसे वो ट्यून प्ले करता है तो बियर अपना सिर उठा लेता है, ठीक है। चलिए इसके आगे हम नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। आपका होमवर्क, आपको ये जो मैंने प्री रीडिंग एक्टिविटी के क्वेश्चंस बताए हैं वो आपको लिखने हैं एंड फोर लाइंस पोएम की रिसाइट करनी है।